परम पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की, उत्तम ब्रह्मचर्य धर्म की। प्यारी प्यारी भव्य आत्माओं, आज उत्तम ब्रह्मचर्य का दिन है। उत्तम शब्द लगा है। ब्रह्मचर्य की व्यवस्था तो सभी जगह है, सभी धर्मों में। भगवान महावीर ने उत्तम शब्द लगाया है। दस धर्म दिए भगवान महावीर ने अपने आत्म साधकों के लिए। क्षमा से शुरू हुआ धर्म, क्षमा वाणी पर समाप्त हो जाता है। अकेली क्षमा से कुछ नहीं होगा, उत्तम क्षमा, उत्तम ब्रह्मचर्य। उत्तम का अर्थ होता है अंदर से भी होना और बाहर से भी होना। वासना के चक्रव्यूह से निकले बिना कोई परमात्मा का साक्षात्कार नहीं कर सकता है। परमात्मा और हमारे बीच में यदि कोई पर्दा है, पतला सा पर्दा है, तो केवल हमारी वासनाओं का है, हमारी इच्छाओं का है, हमारी आकांक्षाओं का पर्दा है। वो पर्दा गिरा कि परमात्मा का प्रकट होना स्वाभाविक हो जाता है। एक पर्दा है हमारे और भगवान के बीच में, और ज्यादा कुछ नहीं है। जो मैं हूं वही भगवान है, जो भगवान है वही मैं हूं। बस एक थोड़ी सी रुकावट, एक दीवार, वासना की दीवार। वासना की दीवार गिरे बिना परमात्मा से दीदार नहीं हो सकता है। एक बात को हमेशा अपने जीवन में स्मरण में रखना कि मनुष्य का जन्म काम से होता है, वासना से आदमी का जन्म होता है। और आदमी का ही जन्म नहीं, प्रकृति में जितने भी जीव हैं उनका जन्म वासना से हुआ करता है, उनका जन्म काम से हुआ करता है। लेकिन वो हमारी मजबूरी है, वो प्रकृति की व्यवस्था है, इसमें आप और हम कुछ नहीं कर सकते। तीर्थंकरों का जन्म भी होता है तो काम से हुआ करता है, महापुरुषों का जन्म भी होता है तो काम से हुआ करता है। काम से पैदा होना इस संसार की मजबूरी है, इसमें आप और हम कुछ फेरबदल नहीं कर सकते। विज्ञान में भी ताकत नहीं है कि इसमें कोई फेरबदल कर सके। इस जगत की व्यवस्था।
काम से पैदा होना आदमी की मजबूरी हो सकती है, लेकिन काम में जीना और काम में मरना ये आदमी की मजबूरी नहीं हो सकती है। ऐसा हो सकता है कि आदमी पैदा काम से होता है, लेकिन राम में जिए और राम में मरे तो उसका जीना सार्थक हो जाए। काम के लिए मत जियो, राम के लिए जियो, राम में जियो, जीवन हमारा सार्थक हो जाएगा। भोग में नहीं, योग में जियो, ये भारत की संस्कृति है। समाधि में जियो। ऊर्जा का उपयोग कहां कर रहे हो? जब ये ऊर्जा नाभि से ऊपर जाती है तो योग बनता है, और जब ये ऊर्जा नाभि से अधोगति में गमन करती है तो भोग बना करता है। ऊर्जा यदि ऊर्ध्व गमन करने लगे तो साधना हो जाती है, और ऊर्जा यदि अधोगमन करना लगे तो वो वासना बन करके खड़ी हो जाया कर। कहां लगाना है अपनी ऊर्जा को, ध्यान रखना, विषय भोग में या परमात्मा योग में। धानत धर्म दस पेड़ चढ़ के शिव महल में पग धरा। जो उत्तम ब्रह्मचर्य को स्वीकार कर लेता है वो मोक्ष के महल का अधिकारी हो जाया करता है। अंतिम साधना, ऐसा कोई भी धर्म ना होगा जो ब्रह्मचर्य की बात ना करता हो। ध्यान रखना, hindu धर्म भी कहता है ब्रह्मचर्य होना चाहिए, jain dharma भी ब्रह्मचर्य की साधना करता है, बौद्ध भी कहते हैं बिना ब्रह्मचर्य के ब्रह्म जैसी चर्या होने वाली नहीं। ईसाई भी ब्रह्मचर्य को महत्व देते हैं। वासना को सभी धर्मों ने बुरा कहा है मेरे भाई, ध्यान रखना, बुरी होती हैं वासनाएं, वासनाओं के चक्कर में मत पड़ो। फिर संसार कैसे चलेगा, प्रकृति की व्यवस्था कैसे चलेगी? उस दिन आए थे ना अंग्रेज लोग, उन्होंने प्रश्न किया था कि सभी विवाह नहीं करेंगे तो संसार कैसे चलेगा? भगवान महावीर ने कहा है, विषयों का सेवन सुख के लिए मत करो, संतति को जन्म देना है तो विषय भोग का सेवन करो। एक बार पूछा गया कि आदमी को जिंदगी में कितना भोग करना चाहिए, तो मालूम है संतान उत्पत्ति तक ही भोग करना चाहिए, बस।
तीर्थंकर जिसके वंश में हम पैदा हुए हैं, इकलौते पुत्र होते हैं माता पिता के, उनका कोई भाई नहीं होता, उनकी कोई बहन नहीं होती, इकलौते पुत्र होते हैं। एक पुत्र होता है और माता पिता ब्रह्मचर्य की साधना प्रारंभ कर दिया करते हैं, जीवन का कल्याण कर। दूसरी संतान पैदा नहीं होती उनसे, माता पिता से एक ही पुत्र होता है। जिनेंद्र भगवान की जननी एक पुत्र को जन्म देती है बस, दूसरे को नहीं। जैसे ही तीर्थंकर जैसी आत्मा जन्म ले लेती है, उसी दिन से वह माता ब्रह्मचर्य की साधना प्रारंभ कर दिया करती है, विषय भोगों से दूर हो जाया करती है। अरे ऐसे ही थोड़ी संतान तीर्थंकर जैसी पैदा होती है। एक बात याद रखो पूना वालों, अरे तीतर जैसे बच्चों को तो हर मां जन्म दे देती है, लेकिन तीर्थंकर जैसे पुत्रों को जन्म देने वाली कोई बिरली तसला माता हुआ करती है, कोई बिरली मरुदेवी माता होती है जो तीर्थंकर जैसे पुत्रों को जन्म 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 की साधना होती है, तब जाके गर्भ में तीर्थंकर जैसे पुत्र आया करते। हर किसी के गर्भ में थोड़ी आते हैं। चौबीस माताएं बस दुनिया में, पूरे विश्व में केवल चौबीस माताएं जो तीर्थंकर जैसे पुत्र को जन्म देती हैं। आचार्य कुंद कुंद कहते हैं, आचार्य मानतुंग कहते हैं भक्तामर जैसे काव्य में कि ताराओं को तो हर दिशा जन्म देती है, लेकिन सूरज को जन्म देने वाली केवल एक पूरब दिशा हुआ करती है, जहां से सूर्य का जन्म हुआ करता है। जन्म जन्म की साधना करते हैं माता पिता, पिछले अतीत के कई जन्मों से ब्रह्मचर्य को धारण करते हैं, तब तीर्थंकर जैसी संतान पैदा होती है। आप कलयुग में रह रहे हैं, आप पंचम काल में रह रहे हैं, मेरा आपसे इतना ही निवेदन है, तीर्थंकर जैसे पुत्र तो तुम पैदा नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो तो चौबीस ही हुआ करते हैं, उससे ज्यादा नहीं होते हैं। लेकिन एक बात स्मरण में रखना, इस कलयुग में भी आप जीवन को धन्य कर सकते हैं। अरे तीर्थंकर जैसे पुत्र को जन्म ना दे पाए तो कोई बात नहीं, लेकिन मुनियों जैसे बच्चों को आप जन्म दे करके अपने जीवन को सार्थक। आपके घर में मुनि पैदा हो, आपके घर में साध्वी पैदा हो, आपके घर में आरिका पैदा हो, इतना तो आप कर सकते हैं पुरुषार्थ अपने जीवन में। ध्यान रखिए कैसी संतान को जन्म देना है। आचरण हमारा जैसा होगा, संतान उस आचरण का परिणाम हुआ करता है। विचार करना है। शिवाजी महाराज महाराष्ट्र की आन बान और शान एक बार अपने महल में थे, अपने महल में रात्रि में विश्राम कर रहे थे। एक घटना घट गई। शिवाजी महाराज के महल में एक स्त्री का प्रवेश हुआ रात को। अतिशय सुंदरी स्त्री, लावण्यमयी, अपूर्व सौंदर्य की धारी, शिवा के पास पहुंची। शिवाजी महाराज की नींद खुली कि नवयौवना रात्रि में मेरे कक्ष में। उन्होंने कहा, देवी कैसे आगमन हुआ इतनी रात? वो आसक्त हो गई थी शिवाजी पर और उसने कहा, मुझे आपसे प्रेम है। शिवाजी महाराज ने प्रणाम किया, प्रेम करती हो, धन्यवाद है आपको। बोले, नहीं, मैं चाहती हूं कि आप मेरे साथ भोग करिए। शिवाजी ने कहा, कैसी बात करती हो? बोले, आपका शौर्य देखा, आपका स्वाभिमान देखा, आपकी वीरता देखी, प्रभावित हूं मैं आपसे, और इतना मान के चलना शिवाजी महाराज, मैं आपके रूप पर मुग्ध नहीं हुई हूं, मैं आपके शौर्य और स्वाभिमान की कायल हो गई हूं। तो क्या चाहती है? मैं ये चाहती हूं कि मेरी कोख से शिवा जैसे पुत्र का जन्म होना चाहिए, इसलिए मैं तुम्हारे पास आई हूं, तुम्हारे जैसे बच्चे को मैं जन्म देना चाहती हूं। भारत की हर नारी एक शिवा पैदा करे अपने जीवन में, जो एक ताकत बने विश्व की, देश की, संस्कृति की, आन की, बान की, शान की। मुझे आप जैसा पुत्र चाहिए। शिवाजी महाराज ने कहा, मेरे जैसा पुत्र? बोले हाँ। बोले, भविष्य को कौन देखता है देवी, भविष्य किसका क्या होता है, लेकिन तेरी एक ख्वाहिश है ना कि तेरी कोख से मेरे जैसे बच्चे का जन्म होना चाहिए। बोले हाँ शिवा। बोले तू ये चाहती है ना कि तू शिवा जैसे पुत्रों की मां बने? बोले मैं यही चाहती हूं। तो मालूम है इस महाराष्ट्र का स्वाभिमान उस देवी के चरणों में शीश झुकाता है, कहता है देवी तू मेरे जैसा पुत्र चाहती है ना, तो भोग की जरूरत नहीं है, आज से तू मेरी मां और मैं तेरा पुत्र बनकर के जीऊंगा जीवन।
तुझे पुत्र ही चाहिए तो मैं पुत्र बनता हूं, इसके लिए इतने कष्ट सहने की क्या जरूरत है? तू मेरी माता और मैं तेरा पुत्र हूं आज से। मान्यवर, ये महापुरुषों के जीवन है, विचार करना है आपको। उत्तम ब्रह्मचर्य मन आनो, माता सुता बहन पहचानो। जीवन को समझना है। ऐसे ही महानता नहीं मिलती है, ऐसे ही पूज्यता नहीं मिल जाती है आदमी को, बहुत कुछ बलिदान करना पड़ता है अपने जीवन में। भारत साधना का देश है, भारत तपस्याओं का देश है, भारत विषय भोग का देश नहीं है। ये पाश्चात्य संस्कृति है जो हमारे देश पर हावी हो रही है। विषय भोग और कामना नहीं मेरे भाई, इसके लिए मानव जन्म नहीं मिला। ये विषय भोग और कामना तो पशु गति में भी प्राप्त हो जाती है, जानवर की पर्याय में प्राप्त। जानवर करता क्या है? खाता पीता है, भोग करता है, और क्या करता है? बच्चों की लाइन लगाता है और कुछ नहीं करता। ध्यान रखना, हम मनुष्य हैं, खाना पीना भोगना तो पशु गति में भी प्राप्त हो जाता है, लेकिन ब्रह्मचर्य की साधना केवल मनुष्य को प्राप्त हुआ करती है, मनुष्य गति में प्राप्त हुआ करती है। ब्रह्मचर्य की साधना करिए। मान्यवर, एक निवेदन है, वासना कहाँ है? शरीर में वासना नहीं होती। आज उत्तम ब्रह्मचर्य है, शरीर में वासना नहीं, वासना तो विचारों में होती है, वासना तो मन में होती है, कामना तो मन में होती है, शरीर में नहीं होती। शरीर तो शरीर है। आप ध्यान रखना, आप जैसे विचार बनाते हैं शरीर वैसा ढलने लगता है। आप क्रोध के विचार बनाओ तो चेहरा क्रोध में परिवर्तित हो जाएगा। आप प्रसन्नता के विचार बनाओ चेहरे में आनंद बरस जाएगा। आप दुखी के विचार बनाओ चेहरा दुखी हो जाएगा। आप खुश होने के विचार बनाओ चेहरा खुशी से भर। शरीर से तुम नहीं चलते, तुम्हारे विचारों से शरीर चलता है। ये मत सोचिए कि आप प्रवचन में शरीर आपको लेकर आया है, आपके मन बने शरीर आने को तैयार है। अभी बैठे बैठे कोई सोचे कि यार बोर हो रहे हैं, यही शरीर कहेगा उठो चलो, क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हो। शरीर का रिमोट मन के पास हुआ करता है, मन से चलता है ये शरीर। शरीर तो जड़ है, पुद्गल है, इसकी कोई डिमांड नहीं है, कुछ नहीं मांगा करता है। सारा संसार हमारी वासनाओं का संसार हुआ करता है।
शरीर, शरीर मेरा भी है, शरीर तुम्हारा भी है। एक भोग में लगा है, एक योग में लगा है, ध्यान रखिए। शरीर तो शरीर है। मन को मज-, आज का धर्म कह रहा है केवल विषयों को छोड़ना ही नहीं है, ब्रह्मचर्य में लीन भी होना है। ब्रह्म जैसी चर्या, ब्रह्म यानी परमात्मा, भगवान जैसी चर्या, ईश्वर जैसी चर्या जिसके जीवन में होती है उसका नाम ब्रह्मचर्य हुआ करता है। भगवान जैसी चर्या, कभी अनुभव करना, कभी विचार करना। आप ध्यान में, मेडिटेशन में देखते हैं कि भगवान होने का अनुभव करो। लोग कहते हैं विकारों से कैसे बचूं, लोग कहते हैं अपनी वासनाओं से कैसे बचूं। ऐसे नहीं बच सकते हो। जितना रोकोगे वासनाएं उतना हावी होंगी हम पर, उतनी जोर से अटैक करेंगी हम पर। वासनाओं को रोकने का प्रयास मत करो, स्वयं को परमात्मा जैसा अनुभव करो, वासनाएं अपने आप छोड़ करके तुम्हें, अपने आप को महान तो समझो, अपने आप को बहुत महान और भगवान बनने का प्रयास करो, अनुभव करो मैं ईश्वर हूं, ईश्वर की साधना करो, वासनाएं तुम्हारा पीछा छोड़ देंगी। ध्यान रखिए। एक बात बताओ, किसी के हाथ में कंकर पत्थर है और रास्ते में हीरा पड़ा हो तो कंकर पत्थर का त्याग करोगे? कंकर पत्थर को छोड़ने का प्रयास करोगे? या हीरा देख के कंकड़ पत्थर अपने आप छूट जाया करते हैं, उन्हें छोड़ना नहीं पड़ता है, अपने आप मुट्ठी से कंकड़ पत्थर फेंक जाया कर। छोड़ना नहीं है, वासना को नहीं छोड़ना है, साधना पे आकर्षित होना है। हीरा मिलेगा तो कंकर पत्थर का त्याग नहीं करना पड़ता मेरे भाई, कंकर पत्थर अपने आप हाथ से छूट जाया करते हैं। आप घर से चले, सड़क पे गाड़ी पर बैठ करके चले, आपको सभा मंडप में आना है, प्रवचन सभा में आना है, तो क्या आप सड़क पे खड़े होके कहोगे ए सड़क मैं तेरा त्याग करता हूं, ए गाड़ी मैं तेरा त्याग करता हूं? नहीं मेरे भाई, मंजिल आती है, रास्ते अपने आप छूट जाया करते हैं। जो ब्रह्मचर्य की साधना, ब्रह्म जैसी साधना करता है, वासना अपने आप छूट जाए। मन को संभालो, आंख को बस में करो, कान को बस में करो, इंद्रियों को बस में करो। सुखदेव जी महाराज, भागवत पढ़ी मैंने, बड़ा अच्छा चरित्र है उनका। सुखदेव जी महाराज 20 वर्ष के नग्न दिगंबर रहा करते थे। श्रीमद् भागवत ग्रंथ पढ़ो हिंदुओं का।
वस्त्र नहीं पहनते थे सुखदेव जी महाराज, दिगंबर रहा करते थे, निर्वस्त्र रहा करते थे, उन्हें वस्त्रों की जरूरत नहीं पड़ी। तालाब में कुछ महिलाएँ स्नान कर रही हैं। पहले फ्लैट थोड़ी होते थे, पहले कोठियाँ थोड़ी होती थी कि घर में बहुत बड़ा बाथरूम बना हुआ है, वॉशरूम बना हुआ, ये कुछ नहीं होता था। पहले नदियों में, तालाबों में महिलाएँ स्नान किया, पानी में डूबी रहती थी, स्नान किया करती थी। तालाब पड़ा, सरोवर पड़ा, महिलाएँ स्नान कर रही हैं। क्या हुआ? सुखदेव जी महाराज निकले वहाँ से। बड़ी प्रसिद्ध कथा है भागवत की, और जहाँ भी भागवत कथा का पाठ होता है सुखदेव जी महाराज के चरित्र का वर्णन जरूर किया जाता है। सुखदेव जी महाराज नग्न दिगंबर चले जा रहे हैं, महिलाएँ निर्भय होकर के स्नान कर रही हैं, नहा रही हैं, जल क्रीड़ा कर रही हैं। सुखदेव जी महाराज सामने से गुजर जाया करते हैं। थोड़ी देर बाद उनके सत्तर साल के पिता वहाँ से गुजरे। सुखदेव जी तो निकल गए, सत्तर साल के बूढ़े पिता वहाँ से जब गुजरे, महिलाओं की दृष्टि पड़ी, घाट पर आई, कपड़े लिए और तन को ढक लिया उन्होंने। पूछा बूढ़े पिता ने, ये वस्त्र क्यों डाल लिए अपने ऊपर? अभी अभी मेरा पुत्र यहाँ से गया, उन्नीस बीस साल का जवान नवयौवन, वो कपड़े नहीं पहना, वो नग्न दिगंबर है, उसे देख करके आपने वस्त्र नहीं डाले, मुझे देख करके वस्त्र क्यों डाल लिए अपने तन पर? तो जानते हो उन महिलाओं ने क्या कहा कि हमने वस्त्र डाल लिए अपने तन पर, ध्यान रखना हमने वस्त्र संभाले हैं अपने। बूढ़े ने कहा क्यों संभाले? बोले इसलिए कि तुम हमें घूर घूर कर देख रहे थे। ऐ संन्यासी, तुम नजरें संभाल लेते तो हमें वस्त्र संभालने की जरूरत ना पड़ती, तुमने नजरें नहीं संभाली इसलिए हमें अपने वस्त्रों को, और जो सुखदेव जी महाराज गए उनकी नजरें संभली हुई थी, इसलिए हमें तन को संभालने की जरूरत। उत्तम ब्रह्मचर्य मन आनो, माता सुता बहन पहचानो। ध्यान रखिए, आज वो हालात हैं इस देश के। आज अपनी जवान बेटी को घर में अकेले छोड़ करके जाओ तो हजार शंकाएँ पैदा होती हैं। अरे पड़ोसियों से ही खतरा नहीं, खतरा तो घर वालों से भी पैदा हो गया है। आज रिश्ते नहीं बचे पवित्र, आज कोई रिश्ता नहीं बचा इस देश में। ऐसी पाश्चात्य संस्कृति की ओर हम भाग रहे हैं।
रिश्ते ही खत्म हो गए। कौन माँ कौन बहन, अब तो घर के नौकरों से भी डर लगता है मेरे भाई, अब तो रिश्तेदारों से डर लगा करता है मेरे भाई। जवान लड़की यदि घर से निकल के जाए, दस बार फोन लगा के माँ पूछती है, बेटी कहाँ है, बेटी क्या खा रही है, बेटी तुम किसके साथ हो, पूछना पड़ता है माता पिता को। ध्यान रखिए, विश्वास नहीं बचा है, पवित्रताएं खत्म हो गई हैं। मान्यवर, स्थापना करना पड़ेगी। इस धरती पर सबसे पहले ब्रह्मचर्य की स्थापना यदि किसी ने की है, इस युग के प्रारंभ में सबसे पहले ब्रह्मचर्य की स्थापना करने वाला कोई पुरुष नहीं हुआ, सबसे पहले ब्रह्मचर्य की स्थापना करने वाली नारी हुआ करती है। ध्यान रखिए, ब्राह्मी और सुंदरी जैसी बेटियां, पिता ने पूछा, ऋषभदेव ने पूछा, बेटियों ज्ञान प्राप्त करो, जीवन की धन्यता को प्राप्त करो। एक दिन बेटियों ने पूछ लिया, पिताजी आप तीन लोक के नाथ हैं, आप तीर्थंकर हैं, सारी दुनिया आपके चरणों में झुकती है, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके चरणों में आपको झुकना पड़े? तीर्थंकर किसी के सामने नहीं झुकते, सारी सृष्टि प्रणाम करती है। उन्होंने कहा, पुत्रियों, ये संसार की व्यवस्था है, ये समाज की व्यवस्था है, जिस दिन मैं तुम्हारा कन्यादान करूंगा तुम्हारे बरपक्ष के आगे मुझे झुकना पड़ेगा। बेटियों ने कहा, मेरा पिता तीन लोक का नाथ, मेरा पिता जगत का सम्राट, और हमारी वजह से झुकेगा। उन बेटियों ने संकल्प लिया, पिताजी आजीवन विवाह का त्याग करते हैं, लेकिन अपने पिता का माथा झुकने नहीं दे। माता पिता का माथा ना झुके, इसलिए मेरे देश की बेटियों ने जीवन भर विवाह ना करने का संकल्प ले लिया। ब्राह्मी और सुंदरी जैसी बेटियां अविवाहित रही, उन्होंने विवाह नहीं किया। पिता का माथा ना झुक जाए, माता का माथा ना झुके। और आज की बेटियां माता पिता के मुंह में कालिख पोत करके भाग जाया करती हैं। मेरे भाई, किस संस्कृति को ला रहे हैं अपने देश में हम, कैसी सभ्यता को ला रहे हैं अपने देश में हम? ये सड़ी गली संप संस्कृतियां हमारे देश को बर्बाद कर रही। मान्यवर, हम अपनी बच्ची को कहते हैं, बेटा मिस वर्ल्ड बनना, मिस यूनिवर्स बनना, विश्व सुंदरी बनना, ये घातक संस्कार हैं, ध्यान रखिए, इससे कोई देश को प्रतिष्ठा नहीं मिल सकती है। मैं आपसे निवेदन करता हूं, कितनी भी बड़ी विश्व सुंदरी बन जाए आपकी बेटी, कितनी भी बड़ी पोस्ट पाले, लेकिन एक बात स्मरण में रखना, कि इतनी ऊंची विश्व सुंदरी बनने के बाद भी वो प्रशंसा तो पा सकती है सारी दुनिया से, लेकिन प्रतिष्ठा नहीं पा सकती मेरे भाई। प्रतिष्ठा अलग चीज है और प्रशंसा, विश्व सुंदरियों को प्रशंसा तो मिल जाएगी, लोग उन्हें वासना की नजरों से देखेंगे। मेरे देश की नारी विश्व सुंदरी के सम्मान से ना नवाजी जाए, मेरे देश की नारी को यदि प्रशंसा मिलेगी, प्रशंसा नहीं प्रतिष्ठा और पूजा मिलेगी। आपसे निवेदन है, अपनी बेटियों को विश्व सुंदरी बनाने के सपने मत देखो, अपनी बेटियों को सुर सुंदरी और मैना सुंदरी बनाने के सपने देखिए, जीवन आपका सार्थक हो जाए। मैना सुंदरी, ब्राह्मी सुंदरी बनाइए अपनी बेटियों को, सारी दुनिया श्रद्धा से अपना माथा झुकाएगी उनके चरणों में। मान्य आदर्श स्थापित करिए, मन पवित्र बनाइए। मन पवित्र होगा संतों की संगति से, सत्संग से। जितना सत्संग होगा, अच्छा साहित्य पढ़ो, अच्छी किताबें पढ़ो, अच्छा चिंतन करो, जीवन पवित्र होगा। ये फेसबुक में, व्हाट्सएप में लगे रहोगे, वासनाओं के दृश्य देखते रहोगे, वही दृश्य देख करके सोओगे, वही दृश्य देख करके उठोगे, जीवन कैसे सफल होगा मेरे भाई? सोचना है। एक आदमी ने कहा कि मोबाइल पर महाराजों के प्रवचन आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? मोबाइल पर ये सब जो दिखाया जाता है ये सही है या गलत है? भगवान के चित्र आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? मैंने कहा अवश्य आना चाहिए। जिस दिन मोबाइल से ये सब चीजें निकल जाएंगी, मोबाइल केवल एक वासना का रिमोट बन करके तुम्हारे सामने खड़ा हो जाएगा। अरे सत्य बातें भी जाना चाहिए, धर्म की बातें भी जाना चाहिए। धर्म को मीडिया का उपयोग जरूर करना चाहिए। मैं खुश हूं इस चातुर्मास में हमारी कमेटी ने, हमारे आयोजकों ने जिस तरह से महावीर के संदेशों को मीडिया में दिया है, तारीफ काबिल वह काम हुआ करता है। ध्यान रखना, एक सूझबूझ से मालूम है 22 दिन की प्रवचन माला में 300 न्यूज आई हैं अखबारों में, ध्यान रखिए 365 न्यूज आई हैं। इस सूझबूझ वाले लोग हैं, शोभा ताई हैं, मिलिंद जी फणे, चकोर सेठ, अरविंद भाई, सुदीन भाई, ये सभी लोग, अजित भाई, एक एक के नाम क्या लूं? मैं तो कह सकता हूं आज ये समापन बेला है दसलक्षण पर्व की। ये मेरे लिए ऐसे ही नहीं है कि इन्होंने कमेटी बना ली, चौमासा करा लिया। इन लोगों के व्यक्तित्व को यदि देखता हूं तो एक एक हीरा इनमें दिखाई देता है, इनकी योग्यताओं में, इनकी सोच में, इनके चिंतन में। ये पहला चतुर्मास है मेरा, पहला इतने जीवन का जिसमें किसी महिला को अध्यक्ष पद प्रदान किया गया है। ध्यान रखिए, मिलना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि मंदिरों के ट्रस्टों में महिलाओं को भी अध्यक्ष बनने का सौभाग्य प्राप्त होना चाहिए। मंदिर इनसे भरते हैं, पूजा पाठ ये करती हैं। आज इतने लोग बैठे, महिलाएं ज्यादा हैं, आदमी कम है। मुझे तो समझ नहीं आता अरविंद जी कि लोग कहते हैं देश में लड़कियां कम हो रही हैं, मेरे पंडाल में तो सबसे ज्यादा वो ही हैं, कहां कम हो रही हैं, विचार करिए। मैं तो कहता हूं ये वो महिलाएं हैं, अभी व्यथित हैं आज सुबह से, कह रही मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मैं उनके दर्द को, मैं उनके दुख को, मैं उनकी पीड़ा को समझता हूं, लेकिन कह सकता हूं कि उन्होंने जो काम किया है इस चातुर्मास में, सामाजिक एकता को यदि बल दिया है, आज सभी समाज, सांखला जी भी आके यहां पर बैठे हुए हैं। मैं कहूंगा कि पूरी समाज को एकता के सूत्र में बांधने का काम मैंने सुना है, मैंने देखा नहीं है, सुना है, अनुभव किया है और लोगों से भी पता किया है कि पूरी समाज को एकता के सूत्र में बांधने वाली कोई शख्सियत इस धरती पर थी तो सेठ रसिक लाल इस धरती पर सारी समाज को, कल मुझे बता रहे थे, मेरे कमरे में आए थे, बोले महाराज आज मैं जो भी बना हूं रसिक सेठ के आशीर्वाद से, उनकी ताकत, उनकी शक्ति हमारे साथ रहती थी। शोभा ताई आज यहां पर हैं, कह सकता हूं मैंने एक दिन प्रवचन में कहा, जब रक्षाबंधन वाले दिन की जानवी ने राखी बांधी, वो धर्म बहन हो गई। वो मेरे कमरे में आई, महाराज वो बहन हो गई तो मैं क्या हुई, वो बहन तो मैं क्या। अब बहन की मां क्या होती है? तालियां ऐसे बज रही जैसे तुमको जलन हो रही हो। ध्यान रखना, मुझे रोज कह रही तुम्हें इंग्लिश सिखा के रहूंगी। हकीकत में बताऊं तो जितना होमवर्क मैं नहीं करता उतना वो करती है घर में। और आज कह सकता हूं कि हर आदमी की अपनी जीवन शैली होती है, हर आदमी अपनी तरह से जीवन जीता है, लेकिन कोई उनके निकट जाकर के यदि देखेगा तो दिल उनका बिल्कुल साफ है, पवित्र है, निर्मल है। और एक जब भी मेरे कमरे में आती हैं, नहीं तो उनको कहाँ फुर्सत की इतनी दूर दूर तीस तीस किलोमीटर भाग करके आए। आती हैं और जब पढ़ाती हैं, पढ़ता हूँ, डिस्कस करता हूँ इंग्लिश में, बोले हिंदी में बात नहीं करना, हम इनका गड़बड़ हो जाएगा, ऐसा ना हो कि मैं इंग्लिश के चक्कर में अपनी हिंदी भूल जाऊं। हिंदी तो भाई मेरा गर्व है, मेरी भाषा है, मेरी संस्कृति है, हिंदी में मैं अपनी भावनाओं को भर सकता हूं। लेकिन आज के युग के हिसाब से उन्होंने कहा, मान्यवर सोचना है आपको जीवन में, सार्थक करना है इस जीवन को, दुनिया याद करे ऐसे काम हमारे जीवन में हमारे द्वारा होना चाहिए। संस्कार दीजिए, सभ्यता दीजिए, संस्कृति दीजिए। आचार्य विमल सागर जी महाराज महान तपस्वी हुए इस देश के, वात्सल्य के धनी। और आचार्य विमल सागर महाराज ने जब भी अपने हृदय में करुणा पैदा की और जब भी अपने हृदय में वात्सल्य का झरना बहाया, अरे होंगे बहुत आचार्य, लेकिन वात्सल्य रत्नाकर तो एक आचार्य विमल सागर को ही दुनिया, शायद ही दुनिया जानती है। जब जब उन्होंने हाथ उठाया, हमारे दादा गुरु, हमारे गुरु के गुरु आचार्य विमल सागर जी महाराज, लोगों ने बहुत उनकी आलोचनाएं की। धरती पर जब तक रहोगे आलोचनाएं तो होंगी, ध्यान रखना। अच्छा काम करोगे तो भी, बुरा काम करोगे तो आलोचनाओं से घबराओ मत, हमारी भी होती। महावीर को नहीं छोड़ा लोगों ने, ऋषभदेव को नहीं, राम को नहीं छोड़ा। रावण जैसे अत्याचारी राम को श्री राम सुनना पसंद नहीं करते थे, वनवासी कह करके बुलाया करते थे। कोई बात नहीं, ध्यान रखना, बुराइयां तो सबको मिलती हैं जीवन में, कोई दिक्कत नहीं है। और जितनी बुराई मिलती है जीवन उतना ऊंचाइयों पर चढ़ना प्रारंभ कर दिया करता है। लोग करेंगे बुराई, अच्छा भी बोलेंगे, बुरा भी बोलेंगे, लेकिन एक बात याद रखना, अरविंद जी से मैं कह रहा हूं, जो बीड़ा आप लोग उठा रहे हो, बुराइयां मिलेंगी, ट्रस्ट हैं, खा जाएंगे, गड़बड़ करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, दुनिया का काम कहना है। मैं पहले से ही सावचेत कर रहा हूं, काम का नियम बनाना, सोचना आसान है, चलाना बहुत कठिन हुआ करता है। नेगेटिव सोच भी आएंगी आपके पास। मैं आपको एक संकल्प दिलाता हूं, एक सोच, एक सूत्र देता हूं, बुराइयां मिलेंगी, मिलने दो। लोग तो बुराई सबकी करते हैं, लेकिन एक बात याद रखना, मंजिलों पे जाके चिराग जलाना है हमारा काम, हवाओं के क्या रुख हैं हम ये नहीं देखा करते हैं।
चिराग जलाना हमारा काम है। और जिस दिन तुम्हारे सपने साकार हो जाएंगे उस दिन मैं कहूंगा कि टूटी हुई मुंडेर पे जलता हुआ चिराग, टूटी हुई मुंडेर पे जलता हुआ चिराग मौसम से कह रहा है मुझको बुझा के देख। ध्यान रखिए, मैं भी तो एक टूटी मुंडेर पे जलता हुआ चिराग हूं ना। बहुत तूफान आते हैं, बहुत आंधियां आती हैं, अरे बुझते हैं वो दिए जो तेल से जला करते हैं। हमें तूफान नहीं बुझा सकता, हम आस्थाओं से जला करते हैं। ध्यान रखिए, जीवन को सफल बनाना है। ब्रह्मचर्य की साधना एक शक्ति, एक ऊर्जा। आदमी की सबसे बड़ी ताकत यदि कोई होती है, चारित्र की ताकत बहुत बड़ी होती है। चरित्र होना चाहिए जीवन में। आपसे निवेदन है, विमल सागर महाराज का विरोध हुआ। वो जब भी हाथ उठाते थे, उनके हाथ ने कभी ये भेदभाव नहीं किया कि मेरा हाथ पुरुष के शीश पर जा रहा है या स्त्री के शीश पर जा रहा है। उन्होंने कभी नहीं सोचा। ये तो देखने वाले सोचते थे कि महिला के सिर पे आशीर्वाद का हाथ रख दिया, ये कैसे महाराज, स्त्री ने छू लिया, अरे पागल हो क्या। स्त्री और पुरुष के भेद से जो ऊपर उठ जाता है वो दुनिया में वीतरागी संत हुआ करता है। ध्यान रखना, जिस पर हाथ रख दिया फिर उस हाथ ने ये नहीं देखा कि ये अमीर है या गरीब है, स्त्री है या पुरुष है, साधु को क्या लेना देना है। ध्यान रखिए, जिसको श्री फल दे दिया, श्री संपन्न कर दिया आचार्य विमल सागर जी महाराज ने। जिस पे हाथ रख दिया उसका उद्धार हो गया। हम अभागे लोग हैं, हम उनकी गाथाएं तो गा रहे, लेकिन उनके दर्शन का सौभाग्य हमको प्राप्त नहीं हुआ है। ये कमी खलती है। आचार्य विमल सागर जी महाराज, मैं अपने गुरु आचार्य पुष्पदंत सागर महाराज में उन जैसे वात्सल्य का दर्शन करता हूं। वही वात्सल्य, वही प्रेम, वही अपनापन उन्होंने अपने जीवन, आचार्य पुष्पदंत सागर महाराज ने यदि दुनिया के दिलों को जीता है, दुनिया के दिलों में राज किया है, माना कि बहुत बड़ी कठिन तपस्या नहीं करते, लेकिन एक बात याद रखना, हम जैसे शिष्यों को यदि उनने जन्म दिया है तो केवल वात्सल्य भाव से उन्होंने जन्म दिया है। उनके जीवन का वात्सल्य अद्भुत है, मैंने उन्हें निकट से जाना है। आप सबसे कहूंगा, मन कहां बनता है, क्या होता है ब्रह्मचर्य?
एक झरना बह रहा था, पहाड़ी नाला उफान पर था, बरसात के दिन थे, नाला उफन रहा था। नाले के किनारे एक खूबसूरत नवयौवना खड़ी थी। उस पार जाना था, हिम्मत नहीं हो रही थी कि नाले में बह गई तो ना नाव था, ना बेड़ा था, ना कुछ था, कैसे जाऊं उस पार। पानी गिर रहा था, बरसात हो रही थी। सन्यासी निकले दो। बूढ़े सन्यासी को शक हुआ कि ऐसा ना हो कि ये जवान सन्यासी उस नवयौवना को नाला पार करा दे। उस नवयौवना ने कहा, हे संतजन, मैं अकेली जंगल में खड़ी निराधार, मुझे उस पार लगा दो, मुझे तैरना नहीं आता। बूढ़े सन्यासी ने कहा, चल हट, मैं तपस्वी, मैं सन्यासी, मैं ओघड़, स्त्रियों का स्पर्श नहीं करता हूं मैं। स्त्रियों का स्पर्श करने से साधना खत्म हो जाती है। कुछ ना बोली लाचार लड़की। साधु आगे निकल गया, आगे बढ़ा, उस पार पहुंचा, कुछ दूरी पर गया, पलट के देखता है तो क्या देखता है, जो उसे शक था वही हुआ। युवा सन्यासी ने उस लड़की को कंधे पे बिठाया, नाला पार करा दिया। बूढ़े ने देखा, जैसे ही उस पार पहुंचा, बोले दूर रहे, मुझे मत छूना, भ्रष्ट हो गया तू, तूने एक महिला का स्पर्श किया है, एक महिला को छुआ है, तू दूर रहे, मुझे मेरा स्पर्श नहीं, तू नरक का पात्र बनेगा, तूने अपनी साधना भंग कर ली, तूने अपनी तपश्चर्या भंग कर ली। सुनता रहा वो चुपचाप। बोले चल गुरु के पास, गुरु से तुझे दंड मिलेगा, तेरी दीक्षा नष्ट की जाएगी। उसने कहा चलो गुरु के पास। गुरु परमहंस थे, पहुंच गया। बूढ़े ने कहा गुरुदेव इसको दंड दो, प्रायश्चित दो। गुरु ने कहा किस बात का प्रायश्चित? बोले जिस बात का मुझे डर था इसने वही किया। बोले क्या? बोले एक नाला पार कराया एक महिला को कंधे पे बिठा के, इसने अपने ब्रह्मचर्य में दोष लगाया है। संत ने, गुरु ने युवा सन्यासी से पूछा तुमने ऐसा किया है? बोले हाँ गुरुदेव, जंगल में लाचार लड़की, नाले में उफान, तैरना आता नहीं, मैंने कंधे पे बिठा के उसे नाला पार कराया है। बूढ़े ने कहा इसे दंड दीजिए गुरुदेव। गुरुदेव ने कहा दंड का पात्र ये नहीं, दंड का पात्र बूढ़े तू है।
उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। बोले गुरुदेव इसने नियम तोड़ा है। बोले ध्यान रख, वो महिला कहाँ है? उस युवा ने कहा उसे तो मैं उस पार ही छोड़ के आ गया, वो कहाँ गई मुझे नहीं पता। तो मालूम है परमहंसी गुरुदेव ने क्या कहा? गुरुदेव ने कहा दंड का पात्री बूढ़े तू है, ये जवान नहीं, ये तो उसे वहीं पर उतार के आ गया, तू उसे अभी तक अपने भावों के कंधों में लिए घूम रहा है। वासना तेरी ज्यादा है, वासना उस बच्चे की, तू अभी तक उसे नहीं उतार पाया, इतना रास्ता चलाया, मन में उसी के बारे में ख्याल कर रहा है। उत्तम ब्रह्मचर्य मन आनो, माता सुता बहन पहचानो। ध्यान रखिए, वासना तो भीतर है मान्यवर, वासनाओं में मत जियो। वासनाएं कुछ नहीं देती हैं, आश्वासन देती हैं, समाधान कुछ नहीं उनके पास। और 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 सोचा करता हूं भोगों से बुझ जावेगी इच्छा ज्वाला, परिणाम निकलता है लेकिन मानो पावक में। भोग की आहुतियां देते रहोगे, देते रहोगे, देते रहोगे, इच्छाओं की ज्वालाएं कभी शांत होने वाली नहीं। कितना भी करो, दो रास्ते हमारे पास, या तो विषयों को भोग लो और तृप्त हो जाओ। ध्यान रखना, पहला रास्ता विषयों को भोगो, तृप्ति हो जाए, विरक्ति हो जाएगी, या फिर विषयों का त्याग कर दो, तृप्ति हो जाएगी जीवन में। कौन सा रास्ता? ध्यान रखना, जहां तक हमने दुनिया से अनुभव किया है, भोगने वाले रास्ते में कोई तृप्ति नहीं होती है। भोग तो कहती है मानो पावक में, हवन कुंड में घी डालते रहोगे, अग्नि जलती रहेगी, जलती रहेगी, जलती रहेगी। एक इच्छा पूरी करोगे, अनंत इच्छाएं जन्म ले लेंगी, एक वासना पूर्ति होगी, नई वासनाएं पैदा हो जाएंगी, इनका कोई अंत नहीं है। तो भगवान महावीर कहते हैं भोग भोगते रहोगे तो कभी अंत और तृप्ति ना मिलेगी। अरे भोगों का त्याग कर दे, आज ही तुझे तृप्ति की प्राप्ति हो जाएगी। त्याग वाला मार्ग अपनाओ, छोड़ने वाला मार्ग अपनाओ, जोड़ने वाले मार्ग से कभी भी तृप्ति होने वाली नहीं। छोड़ दीजिए विषय वासना। ढपोर शंख जानते हो? ढपोर शंख मराठी लोग नहीं जानते हम, महाराष्ट्रियन ढपोर शंख नहीं देखा? मैं बता, दो प्रकार के शंख होते हैं। एक वो होता है जो बजता है, एक वो होता है जो बजता नहीं है। जो बजता नहीं है उसे हिंदी में ढपोर शंख कहा जाता है। एक सन्यासी था, उसके पास ढपोर शंख था, चला गया, चला जा रहा था रास्ते से, जंगल से। एक बहुत बड़े सन्यासी के घर वो रात रुका। जिसके घर में रुका उसने कहा, यार हमने सुना है तुम्हारे पास बहुत बड़ा शंख है जो वरदान देता है। बोले हाँ। बोले शंख तो मेरे पास भी है, वह भी वरदान देता है, लेकिन मेरा शंख एक वरदान देता है। उसने कहा मेरा शंख हजारों वरदान देता है। तो बोले एक काम कर, मेरा शंख तू ले ले और तेरा शंख मैं ले लेता। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं तो साधु संत, मुझे क्या पड़ी है, ले लो मेरा शंख। दोनों ने शंख बदल लिया। बोले यार बता तो ये वरदान देता है कि नहीं? अरे बोले देगा, मांग। उसने मांगा, बोले हे शंखराज मुझे लाख रुपए चाहिए। शंख ने कहा पागल है, दो लाख मांग। अरे उसने कहा मजा आ गया इस शंख तो, एक मांगो तो दो देता है। उसने कहा शंख जी दो लाख रुपए चाहिए। बोले पागल है, चार लाख मांग। अरे उसने कहा मजा आ गया, ये शंख मुझे प्राप्त हो गया, ये तो पूरी दुनिया इससे मांग लूंगा, ये तो डबल देता है। साधु ने कहा तो मैं चलूं? वो उसका असली वाला शंख लेके साधु चला गया। ये शंख लेके बैठा, जैसे ही बदला हुआ शंख से बोला कि मुझे दस लाख चाहिए। ढपोर शंख ने कहा बीस मांग। तो बोले चलो भाई बीस लाख दे दो। ढपोर शंख ने कहा चालीस मांग। तो बोले भाई चालीस लाख दे दो। अरे बोले अस्सी मांग। अरे कहते सुबह से शाम हो गई, संख्या बढ़ रही है, वो डबल ही डबल होते जा रहा है। ढपोर शंख आश्वासन देता है, देता कुछ भी नहीं है। देने वाला शंख तो दूसरा उठा करके ये केवल आवाज आश्वासन देता है, इतना मांगो इतना मांगो और ले लो। और ढपोर शंख के पास कुछ नहीं। ये वासना भी ढपोर शंख है, ध्यान रखना। ये भोग भोग भोग, एक बार भोगो और भोगो और भोगो और भोगो, मौत के मुंह में डाल देता है, ध्यान रखना। ढपोर शंख के पास केवल आश्वासन है, इंद्रियां केवल आश्वासन देती हैं, समाधान नहीं दिया करती हैं, ध्यान रखिए। मान्यवर, समय आपका हो रहा है, हो गया, हो क्या रहा है, भूखे हो, उपास है आज तो। नहीं, ऐसा नहीं है, मेरा नहीं है, मेरा उपास नहीं, मेरा तो रोज ही उपास है। इतना जरूर कहूंगा, दस धर्मों की हमने साधना की, सब जगह इन धर्मों को अच्छा माना जाता है, महान माना जाता है। महावीर की दृष्टि थोड़ी अलग है। भगवान महावीर बाहर के त्याग को, बाहर की साधना को साधना नहीं, भीतर की साधना को बड़ी साधना माना जाता है। महावीर ने देखने को मना नहीं किया, लेकिन किन भावों से देख रहे हो इस पे ध्यान देने की उन्होंने बात कही है। महावीर ने जीने को मना नहीं किया, किन भावों से जी रहे हो उनको पकड़ने का प्रयास करो। महावीर ने पूजा करने को मना नहीं किया, लेकिन महावीर कहते किन भावों से पूजा कर रहे हो उन भावों पे नजर रखना, उसका नाम दसलक्षण धर्म हुआ करता है। जब आप यहां से घर जाओ, ध्यान रखना, यदि किसी को जो घर में पहुंचो, परिवार में ईंट का जवाब पत्थर से ना दे पाओ, तो समझना दसलक्षण धर्म हमारे जीवन में आ चुका है। ध्यान रखें। जब यहां से घर जाओ, सारा अहंकार मिट्टी में मिलने लगे, समझना दसलक्षण धर्म की साधना हो गई। पूजा पाठ नाच गाने से साधना नहीं होती मेरे भाई। जब यहां से घर जाओ, छल कपट प्रपंच छूट जाए, समझना दसलक्षण धर्म की आराधना हो गई। जब यहां से घर जाओ, जो आपस में बोलते नहीं हैं, और यदि गले मिल जाओ, संवत्सरी हो गई, उत्तम क्षमा हमारे जीवन में आ गई है। जीवन बदलना चाहिए, सोच बदलना चाहिए। सोच नहीं बदली कुछ नहीं होगा। जिंदगी है, वाणी में परिवर्तन हो, मन में परिवर्तन हो, व्यवहार में परिवर्तन हो, वो उत्तम धर्म, दसलक्षण धर्म हुआ करता है। कितना हमारा जीवन बदला, बस यही सोचना यहां से जाकर के। कितना चिंतन बदला, कितनी सोच बदली, बदल गई तो जिंदगी सार्थक है। तो तुमने पर्युषण पर मनाया है और जैसे रहे वैसे ही, तो किस काम के फिर आपकी जिंदगी। कभी पंच कल्याणक प्रतिष्ठा में देखना, पत्थर के भगवान मंच पर लाए जाते हैं। जयपुर से मूर्ति आती है, यहाँ भी महावीर भगवान आए हैं, जयपुर से आप लेकर आए होगे। 5 दिन के पंच कल्याणक में जब मूर्ति पंडाल पे आती है ना, तो पत्थर बन के आती है, लेकिन 5 दिन के बाद वो पत्थर नहीं रहती, वो पत्थर भगवान बन करके लौटा करता है पंडाल से। अरे पत्थरों को तो भगवान बना दिया हमने, लेकिन हम जैसे लोग पत्थर आके भगवान बन के जाता है, और हम जैसे जाते हैं वैसे ही लौट के वापस आ जाते हैं। गंगा गए स्नान नहीं किया, विचार करिए, गंगा में आए हो तो स्नान करके जाओ। पर्युषण पर्व तो वो गंगा है, यदि इस गंगा में स्नान कर लिया तो कौआ हंस बन जाता है, और हंस स्नान करे तो परमहंस बन जाया करता है। हम कितने परमहंस बनते हैं, ये हमारे जीवन की सोच होना चाहिए। जिंदगी को बदलो, सोच बदलो, सोच बदल लोगे सब कुछ बदल जाएगा। अतीत को भुलाओ, अतीत को सीने से लगा के मत जियो। जिंदगी आज है, अभी है, वो तुम्हारा इंतजार कर रही है। हजारों खुशियां तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। पोंछी कर अश्क अपनी आंखों के, मुस्कुराओ तो कोई बात बने। पोंछे करे अश्क अपनी आंखों के, मुस्कुराओ तो कोई बात बने। सर छुपाने से कुछ नहीं होता, सर उठाओ तो कोई बात बने। सर उठाओ तो कोई बात बने। जिंदगी भीख में नहीं मिलती, जिंदगी भीख में नहीं मिलती, जिंदगी बढ़ के छीनी जाती है। अपना हक संग दिल जमाने से छीन लाओ तो कोई बात बने। शोभा ताई रो रही है, क्यों रोती हो? रोना नहीं जिंदगी में, हंसना मुस्कुराना। सर झुकाने से कुछ नहीं होता, सर उठाओ तो कोई बात बने। पोंछी करे अश्क अपनी आंखों के, मुस्कुराओ तो कोई बात बने। मुस्कुराओ तो कोई बात। जिंदगी चंद दिनों की, चंद पल की मिली है मेरे भाई, मौज में गुजार दो, आनंद में गुजार दो। ध्यान रखना, ये मानव जीवन आज जैसे दसलक्षण पर्व हंस हंस के आनंद से गुजार दिए, आनंद से गुजारो। मैं अक्सर कहता हूं, जिसके जीवन में आनंद है उसके जीवन में परमानंद है। रात को बारह बजे नंद के घर आनंद पहुंच जाता है। ध्यान रखना, जेलों में पैदा होने वाला कन्हैया रात को बारह बजे जेलों को, जेल को तोड़कर कहां गया? नंद बाबा के घर गया। ध्यान रखना, रोते हुए के घर नहीं गया, नंद के घर। आनंद भयो जय कन्हैया। नंद के घर परमानंद स्वयं जाता है। स्वयं परमानंद हमारे घर आएंगे। जीवन में आनंद बटोरने का प्रयास करिए, जीवन को सार्थक करो। ब्रह्मचर्य की साधना आनंद ही आनंद है। ब्रह्म जैसी चर्या, ईश्वर जैसी चर्या में हमारा जीवन व्यतीत हो गया। समझिए, थोड़ा सा जीवन को बदलने का प्रयास करो, थोड़ा, ज्यादा नहीं। कोई सीधी लाइन में है, थोड़ा सा इधर हो जाए तो अलग दिखा करता है, थोड़ा सा बस, ज्यादा नहीं। ऊंचाइयां पाने के लिए बहुत ज्यादा नहीं करना, थोड़ा सा करना। मैं आपसे एक बात बोलूं, अंतिम बात बोल के समाप्त करूंगा। आपने कोई संस्था बनाई, कोई काम किया, आपने दान लिखाया, ध्यान रखना, सौ सौ रुपए दान लिखाए। आजकल सौ की कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन उदाहरण है। सौ सौ रुपए आपने दान लिखाए, शिलापट पर आपका नाम लिखा जाएगा। एक बात बताना, एक रुपया कम कर लो सौ रुपए में से, नाइन्टी नाइन रुपीज, और एक रुपया बढ़ा दो सौ रुपए में से, एक सौ एक रुपए। बताइए, एक रुपया कम करने से नाम कहां लिखा जाएगा? बोलिए, सबसे नीचे। और एक रुपया बस ज्यादा देने से नाम कहां जाएगा? क्यों एक रुपए में जिंदगी बर्बाद करते हो बचाने में मेरे भाई? जिंदगी को महान बनाना है तो बहुत बड़े बड़े काम नहीं करना। एक रुपया ज्यादा दो, टॉप पे नाम पहुंच जाएगा। सौ रुपए दोगे तो बीच में रहोगे, और एक रुपया कम कर लोगे सबसे नीचे। एक रुपये में इतने नीचे, इतने डाउन हो गया आदमी, एक रुपया बचा करके। और एक रुपया ज्यादा करो तो सबसे ऊपर नाम आता है। ज्यादा नहीं करना, एक छोटा सा काम बड़ा कर लीजिए, जिंदगी तुम्हारी बहुत बड़ी हो जाएगी। ब्रह्मचर्य की साधना। बड़े लोग कोई बहुत ज्यादा बड़े काम नहीं करते, कुछ उनके करने के अंदाज बड़े हुआ करते हैं, सारी दुनिया उन्हें अपना आदर्श मान लिया करती है। ब्रह्मचर्य का दिन सबके जीवन में ब्रह्मचर्य अवतरित हो। आज शाम को कितने बजे?
देखो पक्का छह माने चार बजे तो अलग लगती है शाम को, है ना, कुछ बच्चों के प्रोग्राम होंगे, सब होंगे। ओम ह्रीं उत्तम ब्रह्मचर्य धर्मंगाय नमः। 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 ओम ह्रीं उत्तम ब्रह्मचर्य धर्मंगाय नमः।